खाजा पर अटेक हुआ खाजारों लोग मार दिये गए इरान खामोश रहा लेबनान पर अटेक हुआ हमास का डिप्टी चीफ मार दिया थे इरान खामोश रहा अब यमन पर हमला हुआ है और इरान ने कह दिया है कि बस बहुत हुआ अब बरदाश्ट नहीं किया जाएगा 24 घंटे के अंदर इरान ने अपनी कमांडो फोर्स लाँच कर दी और इस ओपरेशन का टार्गिट बना अमेरिका इरान का सी किंग हेलिकॉप्टर कमांडो फोर्स को लेकर एक बड़े जहाज की तरफ बढ़ता है और उस पर चढ़ाई करके कमांडो जहाज को कबजे में ले लेते हैं इरान का दावा है कि सेंट निकोलस नाम के इस जहाज पर अमेरिका ने 2023 में कबजा करके इरान का तेल चुरा लिया था और अब उसने फिर से इस जहाज को कबजे में लेकर बदला चुका लिया है इरान की नौसेना ने एक तरह से अमेरिका की नेवी को धमकी दे दी है कि फारस के खाड़ी में उसके जहाज सुरक्षित नहीं है सवाल है कि क्या लाल सागर के बाद इरान स्ट्रेट ओफ हॉर्मूज को अमेरिका के लिए बंद कर सकता है अगर ये हुआ तो समझ लीजे कि इरान और अमेरिका के बीच सीधा युद्ध शुरू हो जाएगा इरान इस वक्त बहुत गुस्से में है जब से यमन पर अमेरिका और ब्रिटन की मिसाइल बरसी है इरान में प्रदर्शन हो रहे हैं इसरेल के बाद अमेरिका और ब्रिटन के जंडे भी जलाए जा रहे हैं लेकिन असली अक्षन तो यमन की तरब से आने का इंतजार किया जा रहा है क्योंकि जब अमेरिका ने यमन पर मिसाइल दागने के लिए सुपर हॉर्नेट जेट लाँच किये तब साइप्रस की जमीन से ब्रिटन ने अपने योरो फाइटर टाइपून लाँच करके यमन पर बम बरसाए हैं वो तस बीस नहीं बलकि दरशनों बम और मिसाइलों से यमन को टारगेट किया है तो हमले के बाद की सैटेलाइट इमेज बताती है यमन को बहुत बड़ा नुकसान हुआ है बहुत से रेडार स्टेशन उड़ा दिये गए हैं बहुत से हैंगर तबाह कर दिये गए लेकिन इस हमले को लेकर यमन खामूश बैठेगा इससे अमेरिका अब तक समझ नहीं पाया है ये भीर अमेरिका और बेटन के हमले के खलाब सड़क पर उत्री है मुईदे प्जादे प्ट ही física प्लस्तीन जिसमें अब इसरेल ने हमास को खत्म करने के लिए घाजा में हजारों टन बम गिराएं तब इसरेल के साथ अमेरिका मिलकर खड़ा रहा और अब जब अमेरिका ने यमन पर बंबारी की है तो यमन के साथ इरान खड़ा हो गया है यही वज़े है कि यमन के हूथी विद्रोही अब लाल सागर में इसरेल के बाद अमेरिका और ब्रिटन के शिप को उड़ाने की धमकी दे रही है उसके इस धमकी को अमेरिका को बहुत गंभीरता से लेने की जरूरत है क्योंकि हूथी विद्रोहियों के पास तीन ऐसी मिसाइल है जो अमेरिका का कैरियर जैसा बड़ा शिप भी डुबा सकती है पहली मिसाइल है फलक इस मिसाइल में इरान से मिली हुई गाइडेंस किट लगी हुई है इसकी रेंज है 140 किलोमीटर दूसरी मिसाइल है तनकील इस मिसाइल को इरान की राद 500 मिसाइल की कौपी कहा जाता है इसकी रेंज है 500 किलोमीटर, तीसरी मिसाइल है, सबसे खदरनाथ, नाम है आसिफ, ये इरान की मिसाइल फते 313 का ही वर्जन कही जाती है, रेंज है 500 किलोमीटर इरान ने चार साल पहले अपनी फतर मिसाइल का ट्रिलर दिखाया था, जब उसने एराक में अमेरिकी सेंड ने अड़नों पर हमले किये थे ये वही मिसाइल है जिससे इरान ने जनरल कासन सुलिमानी के हत्या का बतला लिया था, ये वही मिसाइल है जिसके धमाकों ने 100 से जादा अमेरिकी फोजियों को धमाके से जहनीर रूप से बड़ी चोट पहुँचाई थी, जिससे ट्रॉमेटिक ब्रेन इंजिरी भी कहते ह इरान ने अपनी फतेव 1-1-0 मिसाइल से कई हमले किये और अमेरिका उन्हें रोकने में पूरी तरफ फिल साबित रहा अमेरिका को हमले की जानकारी तो मिल गए थी, लेकिन उसके सैनिक आसपास अंडरग्राउंड हो गए थे लेकिन अमेरिका के एर डिफेंस सेस्टम इरान की फतेव 1-1-0 मिसाइल को रोकने में नाकाम रहे थे इरान ने ऐसी करीब 20 मिसाइल दागी थी, ये जहां गिरी, वहां ऐसे ऐसे गड़े बने और 100 से जादा अमेरिकी सैनिकों को धमाकों से गहरा सत्मा पहुचा था अब ऐसी ही मिसाइल यमन के पास भी है और अमेरिका के लिए ये डरने वाली बात है ये बाइडन और उनकी नौसेना भी बहुत अच्छी तरह से जानती है घाजा में चल रही बंबारी के बाद यमन के हूथी प्रो एक्टिब है उसको इरान का पूरा समर्तन भी है वो लाल सागर में इसरेल के जहाजों को निशाना बना रहा है तो वहीं अमेरिका और ब्रिटन ने यमन पर चड़ाई शुरू कर दिये आखिर समंदर में ऐसा उबाल क्यों आ रहा है अब यमन के हूथी विद्रोहियों ने इसरेल और उससे जुड़े जहाजों पर हमले देज कर दिये है यानि अदन की खाड़ी और लाल सागर में अब कार्गो जहाज के दो दुश्मन तयार है यमन के हूथी विद्रोहियों जो कि घाजा पर इसरेल की बंबारी रुकवाने के लिए इसरेल के जहाजों या फिर उसके लिए माल ले जा रहे कार्गो शिप को टागेट कर रहे है ये दोनों ये अदन की खाड़ी और लाल सागर में जहाजों को लगातार टागेट कर रहे है और यही से एशिया की तरफ योरप को रास्ता जाता है ये रास्ता जाते हुआ आप देख रहे हैं मालवाग ये जहाज जो की सामान लेकर जाते हैं आप दुनिया की सबसे एहम शिपिंग लेन मिस्र की स्वेस कैनाल से गुजरती हुई यहाँ पर दिखाई देती है और बड़ी बात इसमें ये है कि शिपिंग लेन की तरफ लाल सा जाते हैं क्योंकि उस वक्त समुद्री जहाजों को एफ्रिका का चकर बाकाइदा लगाते हुए या देखे कैसे ये चकर लगाते हुए और फिर आगे यॉरप के और बढ़ना होगा अगर इस्राइल जाना है तो फिर रास्ता 10,000 किलोमेटर तक और जादा हो जाएगा ये देखे इसरेल तक 10,000 किलोमेटर का क्योंकि ये पूरा घूम करके ये जाना पड़ेगा तीन से पाट दिन का सफर इसमें और जादा लगेगा यानि कि फासला भी जादा पैसा भी जादा लागत भी जादा वक्त भी जादा और कारोबार पूरी तरह से चौपट सामान कितन महेंगा हो जाएगा ये भी इसी के साथ आप समझ सकते हैं और यही है यमन के हूथी विद्रोहियों का टागेट यमन के हूथी विद्रोही इस वक्त घाजा में बंबारी का बदला इसरेल के जहादों को बना कर करना चाहते हैं और ऐसे हमले उन्होंने तेज करने का ऐलान कर दिया है खूथी विद्रोही लगातार इसरेल पर हमला कर रहे हैं वो फूस मिसाइल भी फायर कर रहे हैं पलिस्टिक मिसाइल से भी इसरेल के दक्षने इलाकों पर अटाक कर रहे हैं साथ में इसरेल और अमेरिका को लगातार धमकिया दे रही है। सब मैसूस करने लगे है। इसरैल ने दुनिया के प्रेशर के सामने जुकने से मना कर दिया है। लहाजा अब हूथी विद्रोही जिनकी एरान से बेहद करीबी है। उन्होंने इसरैल के शिप को टारगेट करने का फैसला किया है। वो जानते हैं कि उनके करीब से गुजरती शिपिंग लेन दुनिया की लाइफ लाइन है और यहाँ पर हमला करने का मतलब इस्रेल के गले पर हमला करने जैसे है। और संगापुर भी यह अमेरिका को जवाब है जिसने लाल सागर को हूथी प्रूफ बनाने के लिए औरेशन प्रोस्पेरिटी गार्डियन के शुरुबात की है। जिहाद मुगदस वा अमल आजीम वा मौगिफ हग। अमेरिका ने जब से इस मल्टी नैशनल फोर्स को बनाने की पहल की है। वो हूथी विद्रोहियों के टार्गेट पर आ गया है और हैरत है कि अब तक वो उनको डराने में नाकाम रहा है। हूथी विद्रोहियों ने कह दिया है कि वो अब इन देशों के जहाजों को टार्गेट बना सकता है। और ऐसा वो लाल सागर में करेगा, ऐसा वो आदेन की खाड़ी में करेगा, ये वो देश हैं जो अमेरिका के उस गड़बंधन का हिस्सा बन चुके हैं, जो लाल सागर में हूथी वे द्रोहियों के हमलोगों को नाकाम करना चाहते हैं.